Hello friends, welcome to my channel जय माता दी। इस वीडियो में आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ करवा चौथ पूजा की बहुत ही सरल विधि। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। करवा चौथ का पर्व कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है। इस व्रत में मुख्य रूप से भगवान गणेश की, गौर माता की और चंद्रदेव की पूजा की जाती है। साथ ही करवा माता की भी पूजा की जाती है। यह व्रत सुहागिन महिलाएं अपने पति की दीर्घायु के लिए और उनके अच्छे स्वास्थ्य के लिए रखती हैं। चलिए आइए शुरू करते हैं, हमें पूजा किस तरह से करनी चाहिए। फ्रेंड्स, करवा चौथ की पूजा के लिए सबसे पहले हमें जमीन को साफ कर लेना चाहिए। फिर उस जगह पर चौक काट लेना चाहिए। चौक में आप अष्टदल कमल बना सकते हैं, स्वास्तिक बना सकते हैं और ये चौक आप आटे से या फिर हल्दी से या फिर रंगोली वाले कलर से भी बना सकते हैं। और इस पर थोड़ा सा अनाज भी आपको रखना चाहिए। अनाज में आप चावल रख सकते हैं या फिर गेहूं भी रख सकते हैं। अब जो हमने रंगोली बनाई है उसके ऊपर हमें लकड़ी का पाटा या फिर चौकी रख लेनी चाहिए और उस पर लाल कलर का कपड़ा बिछा लेना चाहिए भगवान को आसन देने के लिए। तो मैंने चौकी पर लाल कपड़ा बिछा लिया है। अब हम इस पर रखेंगे माता करवा की फोटो। ये फोटो आपको बाजार में आराम से मिल जाती है। आप इस तरह की तस्वीर भी ले सकते हैं या फिर आपको कैलेंडर मिल जाए तो आप कैलेंडर भी ले सकते हैं। अब हम चौकी पर रखेंगे थोड़े से चावल और एक अष्टदल कमल बना लेंगे। इस पर हम करेंगे गौर माता की स्थापना। ये गौर माता मैंने मिट्टी से बनाई है। यदि आप इस तरह से मिट्टी से गौर माता नहीं बनाना चाहें तो आप मिट्टी की पांच डेली भी गौर माता के रूप में स्थापित कर सकते हैं। और आप चाहें तो सुपारी से और हल्दी से भी गौरी गणेश बना करके गौर माता की स्थापना कर सकते हैं। करवा चौथ की पूजा में गौर माता की पूजा का विशेष महत्व होता है। अब हमने लिए हैं दो करवा मिट्टी के, जिसमें हम एक करवा माता पार्वती का बनाएंगे और एक करवा हम अपना बनाएंगे, जिससे कि हम करवा फेरेंगे। इसमें मैंने अंदर रैपर लगा लिया है ताकि हम करवे में जो भी सामग्री भरें वो किसके ना। मैंने करवे में चार पूड़ी और एक मिठाई का पीस रखा है। कुछ लोग इसमें गेहूं भरते हैं, कुछ लोग इसमें चौरा भरते हैं जिसे हम पोहे के नाम से जानते हैं। साथ ही कुछ लोग इसमें ड्राई फ्रूट्स भरते हैं और कुछ लोग इसमें पूड़ी पुआ भरते हैं। जिसके परिवार में जैसी परंपरा होती है वह उसी परंपरा के हिसाब से इस करवे में खाने की सामग्री भर देते हैं। तो मैंने इसमें पूड़ी और एक मिठाई का पीस रख दिया है। अब हम इन करवों के ऊपर ढक्कन रख देंगे और इस ढक्कन में हम थोड़े से चावल रखेंगे और उसके ऊपर हम एक दीपक की स्थापना करेंगे। दोनों करवों पर हमें एक एक दीपक रखना है। ये दीपक आप घी के भी ले सकते हैं और सरसों के तेल के या फिर मीठे तेल के भी ले सकते हैं।
करवा चौथ का पर्व निर्जल और निराहार रहकर किया जाता है। सुबह स्नान करके स्त्रियां सोलह श्रृंगार करती हैं और व्रत का संकल्प लेती हैं। जिन लोगों के यहाँ सरगी खाई जाती है वो स्त्रियां सुबह तारों की छांव में उठ जाती हैं। ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करने के बाद, पूजा पाठ करने के बाद वह फलाहारी भोजन करती हैं ताकि उन्हें पूरे दिन प्यास या भूख ना लगे। अब हमें एक करवा और लेना है। ये करवा मेरा पीतल का है, आप तांबे का या स्टील का भी ले सकते हैं। ये करवा हम ऊपर चंद्रदेव को अर्घ देने के लिए तैयार कर रहे हैं, जिसमें मैंने एक बतासा जल को मीठा करने के लिए डाल दिया है और कुमकुम डाला है थोड़ा सा, थोड़े से अच्छे डाले हैं और इस पर एक कुमकुम से हमने स्वास्तिक बना दिया है। करवे को कभी भी सूना नहीं छोड़ा जाता है, उस पर स्वास्तिक या फिर ओम का चिन्ह जरूर बनाना चाहिए। अब इस करवे के ऊपर भी हम एक कटोरी रखेंगे और उसमें भी हम एक दीपक स्थापित कर देंगे। अब हमें लेनी है पीली सींकें, जिसमें हम रुई लगा के रखेंगे और ये सींकें आप चार की संख्या में भी करवे में लगा सकते हैं और सात की संख्या में भी करवे में लगा सकते हैं। मैंने करवे में सात सींकें लगाई हैं। करवा चौथ की पूजा या फिर कोई भी पूजा हो, सभी लोग अपने परिवार की परंपरा के हिसाब से करते हैं, तो पूजा में थोड़ा बहुत अंतर होता है। मैंने यहाँ पे कलश की स्थापना नहीं की है। यदि आपके यहाँ कलश की स्थापना की जाती है तो आप कलश की स्थापना अवश्य करें। सभी करवों के नीचे हमने चावल का आसन लगा दिया है और करवों को स्थापित कर दिया है। अब हम करवा माता की जो फोटो ली है उसको भी फूल माला पहनाएंगे और भगवान गणेश का ध्यान करते हुए हम दीपक प्रज्वलित करेंगे और धूप बत्ती भी जला लेंगे। जब हम कोई भी पूजा आरंभ करते हैं तो सबसे पहले हमें अग्निदेव का आवाहन करना होता है, क्योंकि अग्नि ही हमारी पूजा की साक्षी होती है। तो हमने यहाँ पे अग्निदेव को प्रज्वलित कर लिया है, धूप दीप लगा लिया है। अब हम सबसे पहले दीपक की पूजा कर देंगे, उसके बाद हम बाकी की पूजा आरंभ करेंगे। अब हम करेंगे गौर माता की पूजा। सभी को हम कुमकुम से तिलक कर देंगे और हम अच्छा चढ़ाएंगे। गौर माता को हम आलता भी लगा देंगे। इस तरह से गौर माता का पूरा सुहाग किया जाता है और हम एक बिंदी भी गौर माता को लगा देंगे। गौर माता ये मैंने कैसे बनाई है इसका भी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से आप वह वीडियो देख सकते हैं। अब हमने जो सुहाग सामग्री ली है वह सारी सुहाग सामग्री हम माता के सामने रख देंगे। सुहाग सामग्री में आप सोलह श्रृंगार भी ले सकते हैं, नहीं तो आपके पास जो भी सुहाग सामग्री हो आप वह माता को अर्पित कर सकते हैं। सारी पूजा के दौरान आपको मन में मंत्र जरूर बोलना है। आप कोई भी मंत्र बोल सकते हैं, जय माँ गौरी या ओम सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। आप ये मंत्र भी बोल सकते हैं। और यदि आपको करवा चौथ की पूजा का कोई मंत्र आता है तो वो भी बोल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे माता रानी को मिठाई का भोग लगा दिया है।
और पुष्प भी अर्पित कर दिए हैं। अब हम गणेश भगवान को दूब घास अर्पित कर देंगे। भगवान गणेश को दूब घास बहुत प्रिय होती है। आप पूजा में भगवान गणेश को दूब घास अवश्य से अर्पित करें। अब हम करवा माता की पूजा करेंगे और कैलेंडर पर जो भी सूरज चंदा बने हुए हैं, सात बहन भाई बने हैं, खेल खिलौने बने हैं, भगवान गणेश बने हैं, सबकी पूजा हमें करनी है। सभी को हमें कुमकुम से तिलक करना है और अक्षत भी लगाने हैं। साथ ही हमने जो करवा भरे हैं उनको भी हम कुमकुम से तिलक कर देंगे और अच्छा चढ़ा देंगे, पुष्प चढ़ाएंगे। जहाँ करवा चौथ की पूजा है, सुहागन महिलाएं अपने सुहाग की लंबी आयु के लिए और अच्छे स्वास्थ्य के लिए करती हैं, वहीं कुंवारी लड़कियां अच्छा घर वर पाने के लिए भी करवा चौथ का व्रत करती हैं। मैंने करवा माता को लाल चुंदरी अर्पित कर दी है। अब हम भगवान गणेश को जनेऊ अर्पित करेंगे और वस्त्र रूपी मौली हम भगवान गणेश को और गौरी माता को अर्पित करेंगे। साथ ही करवा माता को भी हम वस्त्र रूपी मौली अर्पित करेंगे। दक्षिणा स्वरूप कुछ पैसे हमें जरूर से माता को अर्पित करने चाहिए, क्योंकि यदि हमारी पूजा में कोई कमी रह जाती है तो वो दक्षिणा रखने से पूरी हो जाती है। अब हम एक पान माता को अर्पित करेंगे। इस पर मैंने एक सुपारी, एक बतासा और एक लौंग का जोड़ा रखा हुआ है और इसे हम माता के सामने रख देंगे। इसके बाद जो हमने फल लिए हैं उसका भी भोग हम माता रानी को लगा देंगे। अब हमने बाने के लिए जो साड़ी निकाली है, कुछ सुहाग का सामान निकाला है, कुछ पैसे निकाले हैं, वो भी हम माता के सामने वहीं चौकी पर रख देंगे। पहले इसे पूजा में रखा जाता है, उसके बाद अपने सास को दान किया जाता है। तो अब हम फेरेंगे करवा। एक करवा होता है हमारा और एक करवा होता है माता पार्वती का। जो आपके लेफ्ट हैंड पर होगा वो आपका करवा होगा, जो आपके राइट हैंड पर होगा वो माता पार्वती का करवा होगा। आपको अपना करवा माता पार्वती से बदलना होता है। तो जब भी आप करवा फेरें तो करवे आपस में टकराने नहीं चाहिए, बहुत ही सावधानी से आपको करवा फेरना चाहिए। ये करवा सात बार फेरा जाता है इस तरह से, और बहुत ही सावधानी के साथ आपको करवे को फेरना है। करवा गिरे ना और टकराए ना, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। जब आप करवा फेरें तो मन में माता पार्वती का ध्यान करते रहें। यदि आपको करवा फेरने का मंत्र आता है तो आप वो मंत्र जप सकते हैं, नहीं आता है तो आप जय माँ गौरी जय माँ गौरी इस तरह से मन में जाप करते रहें और माता से प्रार्थना करें, हे माता रानी, मैं आपका हर साल इसी तरह से करवा चौथ का व्रत करूं और आप मुझे अखंड सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद प्रदान करें। जब आप इस तरह से सात बार करवा फेर लेंगे तो आपका करवा माता पार्वती जी की जगह पर चला जाएगा और पार्वती जी का करवा आपकी जगह पर आ जाएगा। जो माता पार्वती जी के करवे में बायना है वह आप खा सकते हैं, आपके बच्चे खा सकते हैं, आपके पति खा सकते हैं।
और जो आपके करवे में बायना है वह आपको अपनी सास को, जेठानी को या अपने से बड़ी किसी भी सम्माननीय महिला को दान करना चाहिए। अब हम करवा चौथ की कथा पढ़ेंगे। करवा चौथ की कथा आपको पढ़नी या सुननी अवश्य से चाहिए। अब हम हाथ में पुष्प लेंगे और करवा चौथ व्रत कथा पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, मैं अलग से करवा चौथ व्रत कथा का वीडियो चैनल पर अपलोड कर दूंगी, वरना यह वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। कथा पढ़ लेने के बाद जो हमने हाथ में पुष्प लिए हैं वो हम करवा माता के चरणों में समर्पित कर देंगे और हाथ जोड़कर माता से प्रार्थना करेंगे। ये जो हमने पीतल का करवा तैयार किया है जल का, इससे हम ऊपर जब चांद निकल आएगा उसको जल देंगे और इस चलनी से हम चांद का दर्शन करेंगे और अपने पतिदेव का भी दर्शन करेंगे। अब हम गौरी माता को सुहाग देंगे, करवा माता को सुहाग देंगे। उसके बाद हम करवा माता से सुहाग लेंगे। तो इस तरह से माता गौरी को हम 5 बार या 7 बार कुमकुम दान करेंगे। इसी प्रकार से हम करवा माता को भी 5 बार या 7 बार कुमकुम दान कर देंगे। बाद में हम लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर से माता से सुहाग ले लेंगे। जब भी आप करवा चौथ का व्रत करें तो माता से सुहाग लेना ना भूलें। करवा चौथ पूजा के कुछ सरल मंत्र मैं आप लोगों को बता देती हूँ जो आप लोग आराम से आसानी से बोल सकते हैं। ओम चतुर्थी देव्यै नमः, ओम गौर्यै नमः, ओम शिवाय नमः। अब हम आरती करेंगे। मैं यहाँ पे कपूर आरती कर रही हूँ, आप चाहें तो इस घी के दीपक से भी आरती कर सकते हैं। सबसे पहले हम भगवान गणेश की आरती करेंगे, शिव जी की आरती करेंगे, माता गौरी की आरती करेंगे। यदि आपको करवा चौथ माता की आरती आती है तो आप करवा चौथ माता की आरती भी कर सकते हैं, नहीं तो आप शिव जी की, गणेश जी की और माता पार्वती की आरती भी कर सकते हैं। अब हम दीपक को शांत करेंगे, माता रानी को आरती देंगे और स्वयं आरती लेंगे और अपने भूल चूक के लिए माता रानी से क्षमा मांगेंगे। और जो हमने भोग प्रसाद में माता रानी को रखा है फल मिठाई, उस सब का हम भगवान को भोग लगा देंगे।
तो
फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आप मेरे चैनल POONAMKIAASTHA पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही bell आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल सके। कमेंट बॉक्स में करवा माता की जय जरूर लिखिएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स, बोलिए करवा माता की जय।